अगेन वेलकम एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों आज आप एक टूल कह लीजिए या फिर एक इंडिकेटर कह लीजिए जिसका उपयोग करके आप किसी भी स्टॉक के लेवल्स को पता लगा सकते हैं, चाहे आप इंट्राडे में खेलना चाहते हैं या फिर लॉन्ग टर्म या फिर शॉर्ट टर्म के लिए। कौन सा स्टॉक बुलिश है इंट्राडे में, कौन सा स्टॉक लॉन्ग टर्म में बुलिश है या फिर कौन सा स्टॉक बेरिश है, हमको इसके अंदर एंट्री नहीं लेनी है, कब एग्जिट करना है, क्या टारगेट होगा, ये टूल आपको पूरी सहायता करेगा या फिर आप इसे एक इंडिकेटर भी कह सकते हैं। चलिए बात करते हैं इसके बारे में। दोस्तों ये टूल है आपका Fibonacci retracement, फिगो लेवल भी कुछ लोग कहते हैं, FIB retracement भी कहते हैं। तो ये जो वेबसाइट है ये इन्वेस्टिंग डॉट कॉम है, जिसको मैं ऑलमोस्ट यूज करता हूं और काफी अच्छी वेबसाइट है। मैं सबको यही प्रेफर करता हूं कि गाइस अगर आपको वाकई में टेक्निकल करना है तो you can, आपको इस वेबसाइट पे जरूर आना चाहिए और इस वेबसाइट पे इंफॉर्मेशन काफी है और काफी सारे फ्री के टूल्स आपको मिल जाते हैं। तो ये है आपका Fibonacci retracement. देखिए Fibonacci retracement को यूज करने के दो तरीके होते हैं। इसको या तो आप नीचे से प्रेस कीजिए और ऊपर लेके जाइए, या फिर आप लोग जब स्टॉक नीचे जा रहा है तो इसको ऊपर से ड्रॉ कीजिए और नीचे लेके जाइए। दोस्तों ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर आखिर ऐसा है क्यों, ये भी मैं आपका डाउट क्लियर जरूर करूंगा। आप बस वीडियो को कंप्लीटली देखते रहिए, क्योंकि अगर आपने कुछ भी चीज कंसेप्ट मिस कर दिया छोटा सा तो फिर ये आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला है। सबसे पहले तो मैं आपको सिंपल सा इसके अंदर कुछ जो लेवल्स होते हैं वो समझाना चाहूंगा, फिर मैं आपको स्टॉक के ऊपर भी ये दिखाऊंगा कि कैसे वर्क करना होता है। तो गाइस यहां पे चलिए थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं। चलिए गाइस इस टूल के अंदर आपको कुछ यहां पे नंबर्स दिख रहे होंगे, डिजिट्स दिख रहे होंगे। ये है जीरो, ये है 0.236 और ये है 0.38 और ये है 0.5 और ये है 0.618 और ये है 0.786 और ये वाला जीरो आप कह सकते हो 1। दोस्तों इसका क्या मतलब है? दोस्तों इसको कहते हैं रिट्रेसमेंट लेवल, ठीक है। इसको कहते हैं 0.38 का रिट्रेसमेंट, इसको कहते हैं 0.5 का रिट्रेसमेंट, इसको कहते हैं 0.618 का रिट्रेसमेंट, इसको कहते हैं 0.786 का रिट्रेसमेंट। अब ये रिट्रेसमेंट क्या होता है ये भी आपके मन में सवाल आएगा। देखिए जब कोई एक स्टॉक ऊपर जाता जा रहा है तो गाइस उसको कहीं ना कहीं ठहरना होता है, कहीं रेस्ट करनी होती है, फिर उसके बाद वो ऊपर जाता है। कोई भी ऐसा स्टॉक नहीं है जो एकदम से ऊपर चला जाए और कभी नीचे ना आए, ऐसा कभी नहीं आपको देखने को मिलेगा। तो गाइस जब एक स्टॉक ऊपर जाता है और वो ठहरता है थोड़ी देर के लिए, रुकता है, एक रेस्ट करता है, तो रेस्ट मतलब वो रिट्रेस कर रहा है, ठीक है। तो वो लेवल जो होता है जब वो स्टॉक ऊपर से नीचे आता है और रिट्रेस करता है, वहां से नीचे से फिर दोबारा ऊपर जाता है, तो ये जो एरिया होता है इसको हम कह सकते हैं कि ये एक रिट्रेसमेंट लेवल था स्टॉक का, जहां पे स्टॉक ने रेस्ट की।
देखिए अब मैं आपको समझाता हूं इस रिट्रेसमेंट लेवल को, ध्यान से समझिएगा। जब भी कोई स्टॉक, समझ लीजिए आपने ये यहां से ऐसे ड्रॉ किया, ये एक स्टॉक है, ठीक है, आपने यहां से पकड़ा, यहां से ड्रॉ किया। देखिए स्टॉक जब फर्स्ट टाइम नीचे आएगा तो गाइस यहां तक नीचे आता है 0.2236, ठीक है, इस लेवल पे आता है, समझ लो अभी बाइंग है, आप यहां पे अगर बाइंग करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन जो सही लेवल होता है गाइस वो होता है 0.38 का, यानी कि जब स्टॉक 0.38 इस रिट्रेसमेंट लेवल से घूमकर ऊपर जाता है तो आप कह सकते हो स्टॉक अभी बुलिश ट्रेंड में है और दोबारा एक नया जो हाई है वो बना देगा, ठीक है। तो यानी कि जब भी कोई स्टॉक एक बार ऊपर से नीचे आता है तो वो कहां पे रेस्ट करता है, 0.38 पे। अगर वो 0.38 पे रिट्रेस नहीं कर पाता है, इससे नीचे चला जाता है, तो गाइस उसके अगला लेवल होता है पॉइंट, जीरो पॉइंट फाइव का। अगर वो 0.5 पे भी ठहर नहीं पाता है तो गाइस फिर अगला लेवल होता है 0.618 का, ठीक है। तो ये एक रिट्रेसमेंट लेवल होते हैं गाइस। हर स्टॉक अपने तरीके से बिहेव करता है इस टूल के ऊपर, वो आपको समझना बहुत जरूरी है, वो मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन उसके पहले आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगा। जब भी कोई स्टॉक, जब भी कोई स्टॉक अगर ये वाला लेवल 0.618 के नीचे वो ट्रेड कर रहा है तो याद रखिएगा वो बेरिश ट्रेंड में है, ना कि बुलिश ट्रेंड में। इसके नीचे जब तक कोई स्टॉक होता है तब तक आप कह सकते हो स्टॉक बेरिश है, वो बुलिश नहीं है। जब तक समझ लीजिए कोई स्टॉक काफी टाइम से ऊपर ट्रेड कर रहा था, ठीक है, इस तरह से अगर वो यहां से इसको क्रॉस कर देता है और इसके नीचे चला जाता है तो आप कह सकते हो आपको अपनी होल्डिंग क्लियर कर देनी चाहिए, अब ये स्टॉक नीचे बेरिश ट्रेंड में आ चुका है। उसी तरह अगर कोई स्टॉक नीचे से ऊपर चला जाता है और 0.61 को क्रॉस कर देता है अपसाइड की तरफ, तो आप कह सकते हो ये स्टॉक बुलिश ट्रेंड में आ चुका है, ये बेरिश ट्रेंड से खत्म हो चुका है। दोस्तों इसको कैसे यूज करना है, कैसे आपको पता लगाना है कि ये बुलिश में है, ये 0.61, अभी आपके माइंड में ना कुछ भी समझ नहीं आ रहा होगा। जब मैं इसको आपको कैंडल्स के ऊपर यूज करके दिखाऊंगा ना, फिर आपको ये चीज समझ आएगी। तो अभी के लिए आप बस एक चीज ध्यान रखिए, अगर कोई स्टॉक 0.618 के नीचे है तो वो बेरिश है, और अगर 0.618 के ऊपर चल रहा है तो वो बुलिश है, ठीक है। बस आपको ये चीज ध्यान में रखनी है। अब गाइस मैं आपको बताता हूं कि इसको यूज कैसे करते हैं। देखिए इसको, ये मैंने निफ्टी का लेवल निकाला है, ठीक है, ये निफ्टी का लेवल है वन डे के ऊपर। गाइस देखिए अब मैं आपको बताता हूं यहां से, ठीक है। तो ये देखिए ये मैंने यूज किया। गाइस निफ्टी कहां से टूटना शुरू हुआ था, तकरीबन यहां से, ठीक है, यहां से गिरना शुरू हुआ है, क्योंकि यहां से ये थोड़ा ऊपर गया था, तो हम कह सकते हैं हम यहां से नहीं लेंगे क्योंकि यहां से ये नीचे आके ऊपर गया था। तो तकरीबन जो ये निफ्टी है ये यहां से गिरना शुरू हुआ था, तो मैं यहां से इसको नीचे की तरफ ड्रा करूंगा जहां पे ये रुका था, तो गाइस ये कहां पे रुका था, ये यहां पे रुका था, ठीक है, यहां पे। तो ये मैंने ऊपर से ड्रॉ कर दिया। अब आपको यहां पे इंपॉर्टेंट चीज ये देखने को मिल रही है कि ये 0.5 को क्रॉस नहीं कर पा रहा है, ये इसका 0.618 का ये वाला लेवल है, तो यानी कि ये अभी इसके नीचे है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है जब तक ये 0.618 को क्रॉस नहीं कर देता तब तक हमें इसके अंदर बाइंग नहीं बनानी चाहिए। जब तक ये स्टॉक इसके ऊपर पूरी तरह से कैंडल क्लोज नहीं दे देता और इसके ऊपर ट्रेड करना शुरू नहीं कर देता तब तक हमको इसके अंदर एक बाइंग की पोजीशन नहीं बनानी चाहिए। ये इसका 0.60 का रेशो है जो ऊपर से नीचे है। अब जब स्टॉक ऊपर जा रहा है तो गाइस देखिए, आपने देखा होगा जब ऊपर गया तो सबसे पहले यहां पे सपोर्ट ली, फिर आपने देखा ये यहां पे रुका, फिर अब देखो यहां पे रुक रहा है। अब अगला लेवल क्या होगा, ये अगर इसको क्रॉस कर देता है, इसके ऊपर कुछ देर ट्रेड करता है तो आपको फिर 0.78 के टारगेट्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, आपको ये लेवल्स ऊपर से नीचे तो आपको समझ आ गए गाइस, उसी तरह अब नीचे से भी आपको ड्रॉ करना आना चाहिए। अब वो कैसे ड्रॉ करना है चलिए ये बताता हूं। देखिए ये नीचे से चलना शुरू हुआ है। अब अगर कोई इसको नीचे से देख रहा है, ठीक है, तो उसको कैसे ड्रॉ करना है, एक मिनट मैं आपको बताता हूं। इसको डिलीट कर देते हैं। देखिए ये Fibonacci retracement मैंने ले लिया गाइस, इसको हम यहां से ड्रॉ करते हैं और ये कहां तक, जहां तक ये हाई गया था यहां तक, ठीक है। अगर आप ऊपर से देख रहे हो तो फिर नीचे और नीचे से ऊपर हाई। तो गाइस आप यहां पे देखोगे, अगर आप इस टाइम फ्रेम में देखोगे, अगर आप इसको ध्यान से देखो, अगर आप इसको यहां से यहां तक ड्रॉ कर रहे हो तो आपको ये स्टॉक क्या दिख रहा है, देखो इसने सबसे पहले ऊपर से जब ये नीचे आया गाइस, यहां से जब ये नीचे आया तो आपने देखा ये पॉइंट थ्री के पॉइंट टू थ्री के पास कहीं ना कहीं रुकने की इसने कोशिश की, लेकिन ये इसको होल्ड नहीं कर पाया। उसके बाद ये नीचे आ गया और गाइस पॉइंट थ्री एट पे आ गया यहां पे, यानी कि ये वाले लेवल पे ये आ गया, ठीक है। अब देखो ये यहीं से ऊपर घूमने की कोशिश कर रहा है, तो यानी कि चांसेस आर वेरी हाई कि मार्केट जो है इस लेवल को 10,000 को तोड़ दे। जब भी स्टॉक 0.38 की रिट्रेसमेंट से ऊपर की तरफ भागता है, चांसेस होते हैं कि वो ऊपर का लेवल तोड़ दे। तो यानी कि निफ्टी अभी ऊपर का लेवल ब्रेक कर सकता है और अपने इस वाले गैप को फिल करने की भी कोशिश कर सकता है, ठीक है। तो नीचे से अगर अब फॉर एग्जाम्पल समझ लो, जैसे कि ये ऊपर जा रहा है गाइस, अगर ये यहां से ये जो लेवल है 0.618 का, ये इसके नीचे आ जाता है और यहां ट्रेड करना शुरू कर देता है, तो आप कह सकते हो कि ये अब बुलिश ट्रेंड में आ चुका है, मुझे इसके अंदर बाइंग पोजीशन नहीं बनानी, मुझे इसके अंदर सेल ही करना है, ठीक है। तो ये सिंपल सा फंडा है, इसको समझिए। अभी और भी चीजें हैं वो भी आपने समझनी है, वेट कीजिए मैं वो बताता हूं। तो सिंपल सा बस एक, एक चीज समझ लो, अगर आपको नीचे से देखना है तो नीचे से ड्रा कर दो हाई तक, अगर आपको ऊपर से देखना है तो ऊपर से ड्रा कर दो नीचे तक, ठीक है, ये चीज है। लेकिन दोस्तों अब मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज अभी बताने जा रहा हूं, उस चीज को समझिएगा। गाइस देखिए, हर एक स्टॉक का अपना अपना बिहेवियर होता है, चाहे आप उसे इंट्राडे में देखें, चाहे आप उसे वन डे के बेसिस पे देखें। दोस्तों ये जो फीगो लेवल है ना, जब भी आप इसको ड्रॉ करते हैं, हर स्टॉक अपने बिहेवियर में चलता है, ठीक है। कोई स्टॉक जब ऊपर से नीचे आता है, ठीक है, मैं आपको यहां पे एक एग्जांपल के तौर पे बताना चाहता हूं। जैसे कि हम ले लेते हैं बैंक निफ्टी, ठीक है, मैं बैंक निफ्टी का स्टॉक ले लेता हूं। देखिए यह है निफ्टी बैंक, इसको ध्यान से समझिएगा गाइस। बैंक निफ्टी की एक आदत है कि जब भी ये नीचे की तरफ गिरती है तो ये अपना पॉइंट सिक्सटी वन का रेशो जो होता है ना उसको कंप्लीट करती है। हर स्टॉक का अपना अपना बिहेवियर है। जैसे कि देखो ये कहां से यहां से गिरना शुरू हुआ, तो गाइस आप देखोगे ये कहां तक आ गई थी, ये पॉइंट सेवन एट तक आ गई थी तकरीबन, लेकिन इसका बिहेवियर क्या है, ये जाती है यहां तक, ये पॉइंट सिक्स एट तक जाती है, फिर उसके बाद नीचे आती है। यहां पे ये थोड़ा ऊपर चली गई थी, बट इसका ज्यादातर चांस यही होता है कि जब भी ये ऊपर से नीचे गिरती है, इसकी आदत है ये पॉइंट सिक्स वन एट को टच करने के लिए जरूर जाती है। मैं आपको थोड़ा पीछे लेके चलता हूं, यहां पे दिखाने की कोशिश करता हूं। आप देखो यहां पे ये आप पॉइंट सिक्स वन एट के पास इसको कहीं ना कहीं शॉर्ट कर सकते हो। देखो ये पॉइंट सेवेंटी एट, ये तो ऊपर ही चली गई थी, ये तो लेवल बनेगा नहीं, सौ में से कोई एक चांस होगा जहां पे ये चली जाएगी। अब मैं बताता हूं आपको, यहां पे देखो जब भी बैंक निफ्टी नीचे गिरती है, इसकी आदत है कि ये पॉइंट सिक्स वन एट को जरूर टच करती है। गाइस देखो यहां पे भी ये है ना, पॉइंट सिक्स वन एट को इसने टच किया, उसके बाद नीचे आई। तो ये इसका बिहेवियर है। चाहे आप इसको नीचे से ऊपर की तरफ भी ड्रॉ करेंगे ना, तो इसका बिहेवियर यही है कि ये क्या करती है, ये नीचे से ऊपर जाती है। जैसे कि यहां से ये यहां तक गई थी, तो आप लोग नोटिस करोगे, देखो ये पॉइंट सिक्स वन एट के करीब करीब आने की इसने कोशिश की थी। तो बैंक निफ्टी की एक आदत है, जब भी ये एक हाई बनाती है या लो बनाती है तो अपना जो रिट्रेसमेंट लेवल है पॉइंट सिक्स वन एट का, उसको टच करती है, फिर नीचे आती है। ये इसकी आदत है। अगर ऊपर से नीचे जा रही है तो ठीक है, यहां इसको टच करेगी फिर नीचे आएगी। अगर ये नीचे से ऊपर, नीचे से ऊपर जाती है तो ये इसको टच करेगी फिर नीचे आएगी। इसकी ये आदत है दोस्तों। उसी तरह हर एक स्टॉक का अपना अपना बिहेवियर है। जैसे कि अब मैं रिलायंस की बात करूं तो रिलायंस या फिर एम एंड एम की बात कर लेते हैं। एम एंड एम का स्टॉक जो है, मैं आपको यहां पे बताता हूं, महिंद्रा एंड महिंद्रा, इसकी आदत है ये पॉइंट सेवन एट तक चला जाता है। जब भी ये गिरेगा दोस्तों, इसकी आदत है ये पॉइंट सेवन एट तक जाता है। देखो फॉर एग्जांपल ये यहां से गिरना शुरू हुआ तो आप देखोगे ये पॉइंट सेवन एट तक जाता ही जाता है। मैं आपको दोबारा से यहां पे ड्रॉ करता हूं तो आपको हर एक स्टॉक का बिहेवियर जो है वो पता होना चाहिए। देखिए पॉइंट सेवन एट से ये देखो यहां तक आ गया। इस स्टॉक की आदत है कि ये पॉइंट सेवेंटी एट तक आता है, यानी कि ऊपर से नीचे। चाहे आप ऊपर से नीचे चले जाइए, चलिए मैं आपको यहां से ये दिखाता हूं, आप यहां पे देखो ये कहां से चलना शुरू हुआ था, तकरीबन यहां से थोड़ा गिरा था, लेकिन ये बनता तो यहां से है, ठीक है। मैं आपको यहां से ड्रॉ करता हूं तो आप लोग यहां पे देखोगे ये तकरीबन यहां पे ये 0.5 से चला गया था, बट इसकी आदत है, याद रखिएगा, 0.78 की रिट्रेसमेंट से घूमने की। तो आपको ज्यादातर कौन सा लेवल मिलता है वो चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आप देखो ये 0.78 तक यहां आया, फिर ऊपर गया। दोस्तों इसकी आदत है, याद रखना, इसकी आदत है कि ये 0.78 को टच करता है। आप नोटिस करो यहां, ठीक है, नीचे से ऊपर जाना होगा तब भी ये 0.78 है। तो ये टूल जो है गाइस आपको स्टॉक का बिहेवियर देखो, यहां पे ये 0.78 तक आया, फिर नीचे आया। दोस्तों हर स्टॉक आप बोलोगे कि मतलब सर हम ये मान लें कि ये जो चीज है मतलब 0.61 के ऊपर रहेगा तो वैसा होगा। दोस्तों बड़े कम चांसेस आपको देखने को मिलेंगे, बट ये टूल आपको हेल्प करेगा कि कौन सा स्टॉक नीचे गिरने के बाद जब ऊपर आता है तो वो कौन से रिट्रेसमेंट लेवल को टच करता है, 0.61 को या 0.78 को। अगर 0.78 को करता है तो आप वहां पे शॉर्ट बनाइए और पिछला हाई जो है स्टॉप लॉस डाल दीजिए। अगर कोई 0.61 को टच करता है आप यहां पे शॉर्ट बनाइए, फिर नीचे का बना दीजिए। कुछ स्टॉक ऐसे भी हैं जो 0.38 पे ही है, जैसे कि मैं अगर टेक महिंद्रा की बात करूं तो गाइस ये ज्यादातर अपना 0.38 का रिट्रेसमेंट ही पूरा नहीं कर पाता है। यानी कि देखो मैं आपको यहां पे समझाता हूं, इस स्टॉक की आदत है अगर ये ऊपर जा रहा होगा या नीचे जा रहा होगा तो ये 0.38 को करता ही नहीं है। देखो यहां पे, चलिए मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूं, ये यहां से गिरना शुरू हुआ, आप लोग देखोगे ज्यादातर ये पहली बार तो मतलब फर्स्ट टाइम तो इसका यही आदत रहती है कि ये 0.38 को ही मतलब क्रॉस नहीं कर पाता। देखो जब ये नीचे गिरा था तो इसके ऊपर जा ही नहीं पा रहा था। इसकी आदत है गाइस, इसकी आदत है कि ये 0.38 को नहीं टच कर पाता है। बड़े सारे स्टॉक हैं, अभी ये नहीं मेरे को एग्जांपल मिली गाइस, कोई इशू नहीं है, बट हर स्टॉक की एक अपनी अपनी आदत होती है कि वो 0.38 पे रहेगा या 0.618 को टच करेगा। तो ये आपको लगाकर देखना होगा सबसे पहले वन डे के ऊपर कि स्टॉक वन डे के ऊपर कैसे इस रिट्रेसमेंट लेवल को टच करता है, और उसके बाद आप इसको इंट्राडे के बेसिस चाहे 15 मिनट चाहे 1 मिनट, तो ये चीजें आपको देखने को मिलेंगी। बैंक निफ्टी 0.61 पे रिट्रेस करता है। रिलायंस का स्टॉक अगर आप उठा के देखोगे तो गाइस रिलायंस का स्टॉक भी आपको जो है 0.78 तक की रिट्रेसमेंट देता है, ये मैंने नोटिस किया है इसके अंदर। आप मेरी रिलायंस इंडस्ट्री की वीडियोस देख लीजिएगा जिसमें मैंने उसका स्टॉक रिव्यू किया था, ठीक है। तो गाइस इसकी आदत है ये 0.78 तक 0.61 तक ये भी नीचे की तरफ चला जाता है। देखो ये देखो ये 0.78 तक नीचे आता है गाइस, उसके बाद ये अप जाता है। जब भी ये ऊपर जाता है गाइस 0.78 तक आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। जैसे कि देखिए यहां से ये चलना शुरू हुआ, यहां तक गया, दोबारा 0.78 तक आया, फिर ऊपर गया, ठीक है। तो ये इसकी आदत है, हर स्टॉक का अपना अपना बिहेवियर है, कुछ इसको फॉलो करते हैं, कुछ इसको फॉलो नहीं करते हैं। लेकिन मेन चीज मैं आपको बता दूं, लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप देख रहे हो तो याद रखिएगा जो स्टॉक 0.61 के ऊपर चल रहा है वो बुलिश है, जो इसके नीचे है वो बेरिश है। लेकिन हर स्टॉक का अपना बिहेवियर है, वन डे के बेसिस के ऊपर, 1 मंथ के ऊपर, तो आपको वो समझना होगा और उसी को आपको इंट्राडे के बेसिस पे भी यूज करके देखना होगा। जैसे बैंक निफ्टी है, आप 5 मिनट के ऊपर यूज करना चाहते हो, आप फिगो लेवल लगा लीजिए और देखिए जब वो 0.61 के 8 के पास आए शॉर्ट कर दीजिए, क्योंकि वो वन डे के ऊपर फॉलो करती है। तो हर एक स्टॉक का आपको बिहेवियर सबसे पहले समझना होगा कि वो फीगो लेवल पे किस लेवल पे आके रुकता है, कहां रिट्रेस करता है, फिर आपको एक पोजीशन बनानी होगी। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये मेरी पर्सनल स्टडी है, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, ये पर्सनल बिहेवियर मैंने ऑब्जर्व किया है और उस बेसिस पे मैंने आपको बताया है। ये आपके साथ हो या ना हो, आप इसके ऊपर काम कर पाएं या ना कर पाएं, इसकी कोई गारंटी नहीं है, बट मेरे साथ ये चीजें होती हैं, मैंने आपके साथ शेयर की हैं। बाकी रिस्क आपका, स्टडी आपकी, ध्यान से कीजिए, समझ कर कीजिए, क्योंकि पैसा आपका है, नुकसान आपका है। मेरा इसमें यही Disclaimer है कि ये सिर्फ मेरी स्टडी है जो मैंने शेयर की है, मैं किसी को सलाह नहीं देता, आप इसके ऊपर काम कीजिए। बाकी अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर जुड़िए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप स्क्रीन पे भी मेरे इंस्टाग्राम का प्रोफाइल देख सकते हैं, ट्विटर का भी देख सकते हैं।